और इसमें अगर आप देखेंगे तो आपको लार्वा घूमते हुए दिख रहे होंगे। और ये फ्रेश वाटर यानी कि शुद्ध जल में ही रहते हैं, मतलब मीठे पानी में रहते हैं, आपको समुद्र वगैरह में नहीं मिलेंगे और ऐसे स्थिर पानी में रहते हैं।
हेलो बच्चों, तो आ गई हूँ मैं आपकी ख्वाहिशों पे खरा उतरने के लिए और आज का इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर, जो कि हमारा चैप्टर चल रहा है class12thBiology का चैप्टर नंबर 8। और आज इस चैप्टर के साथ हम शायद 50% कोर्स कर चुके होंगे। और जैसा कि मैं आपसे प्रॉमिस कर चुकी हूँ कि हम नवंबर दिसंबर तक कोशिश करेंगे, उसके बाद हम वन शॉट वीडियोस बनाएंगे आपके लिए, ताकि आपकी तैयारी को कोई नई ऊंचाई मिल पाए। और नवंबर दिसंबर तक सिलेबस को कंप्लीट करने का इरादा है, पर आप देखेंगे कि हम बिल्कुल भी जल्दी नहीं भाग रहे हैं, आराम से पढ़ रहे हैं, जैसे जैसे जहाँ जहाँ पे ज़रूरत पड़ रही है। ठीक है, इंट्रोडक्शन, अ, जो हम देख चुके हैं सब कुछ, ये हमारा चैप्टर फ्लो था। और आज हम जो पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं रोग संचरण की विधियां। और विधियों में सबसे पहले हम पढ़ेंगे अप्रत्यक्ष और सॉरी प्रत्यक्ष संचरण, और फिर हम पढ़ेंगे अप्रत्यक्ष संचरण, मतलब डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। जैसा कि आपको पता है कि आपकी बुक का मैं पहले कह चुकी हूँ कि हम कैसे आप बता सकते हैं कि हम फास्ट नहीं भाग रहे, क्योंकि मैं बुक में लिखी हुई एक एक लाइन को यहाँ पे टॉपिक बना के शो कर रही हूँ। मतलब मैं आपको एक्स्ट्रा चीज़ें बहुत सारी दे रही हूँ जो आपकी एनसीईआरटी बुक में नहीं है या छोटी है, उसको कैसे लिखना है, कैसे एक्सप्लेन करना है, ये सब बताते हुए चल रहे हैं। साथ में हम नीट को भी थोड़ा-थोड़ा कवर करते आ रहे हैं और दूसरे कंपटीशन एग्जाम्स को भी जो आप देना चाहें। ठीक है, तो चलिए सीयूटी वगैरह जो भी आप देना चाहें। रोग संचरण की विधियां कि क्या-क्या कैसे-कैसे रोग होता है। ठीक है, तो रोग जो है वो किस तरह से फैलते हैं और किन विधियों द्वारा फैलते हैं। तो आप बोलेंगे मैम, अ, जो है हाथ लगाने से फैलते हैं, खांसी खाने से फैलते हैं, लेकिन इनका एक पर्टिकुलर हम कैसे क्राइटेरिया में इनको बांट सकते हैं ये हमें पढ़ना है। और वै-, जैसे मैंने कहा आपकी बुक में एक एक दो दो लाइन में ख़त्म कर रखा है, हम उसको थोड़ा ढंग से पढ़ेंगे क्योंकि आगे ये बहुत ज़रूरी है। प्रत्यक्ष संचरण जिसको हम डायरेक्ट ट्रांसमिशन कहते हैं, और दूसरा हम पढ़ेंगे अप्रत्यक्ष संचरण जिसको इनडायरेक्ट ट्रांसमिशन कहते हैं। ट्रांसमिशन का मतलब वही फैलना एक से दूसरे में। ठीक है, चलिए अब ये कौन से वाले हैं? ये वैसे वाले हैं जो संक्रमणकारी हैं। कम्युनिकेबल डिजीज तो फैलेंगी, इनकम्युनिकेबल डिजीज तो फैलेंगी ही नहीं, वो तो एक दूसरे से फैलती नहीं है। तो कम्यू-, अगर क्वेश्चन ऐसे आ जाए कि कम्युनिकेबल डिजीज के फैलने के तरीके बताओ, तो आप बोलेंगे मैम आपने बताया ही नहीं। बताया नहीं क्यों? ये उसी के तरीके हैं। अब रोग संचरण का मतलब तो यही हो गया ना, रोग का फैलना। अब फैलते कौन है? कम्युनिकेबल, संक्रमण वाले, तो उसी की बात कर रहे हैं हम। ठीक है, चलो सबसे पहले बात करेंगे हम प्रत्यक्ष वाले की, कि प्रत्यक्ष या सीधा संचरण मतलब डायरेक्ट कांटेक्ट। देखो नाम जो है इसका बता रहा है कि डायरेक्टली जिसमें डिजीज है वो डायरेक्ट आपको डिजीज ट्रांसफर कर रहा है, किसी की मदद नहीं ले रहा है, है ना। वो बहुत इंडिपेंडेंट है, वो दूसरों की मदद लेना नहीं चाहता है, वो चाहता है कि सारा काम तो मैं ही करूं, ठीक है, वो सारा क्रेडिट तो मैं ही लूं कि मैंने जो है वो बीमारियां फैलाई है। तो ये वाला केस है प्रत्यक्ष वाले में। क्या होगा इसमें, सीधे ही जो जिस व्यक्ति में डिजीज है वो सीधे ही दूसरे को ट्रांसफर कर देता है। प्रत्यक्ष या सीधा संचरण जिसको डायरेक्ट ट्रांसमिशन कहते हैं। प्रत्यक्ष संचरण में रोगजनक, रोगजनक मतलब जो रोग फैला रहा है जिसको हम क्या कह रहे हैं, पैथोजन, ठीक है। पैथोजन स्रोत या रोगी व्यक्ति से सीधे ही किसी स्वस्थ व्यक्ति तक पहुंच जाता है। इसे किसी के बीच के, किसी बीच के माध्यम या अभिकर्मक की आवश्यकता नहीं होती, कोई जरूरत नहीं है तुम्हारी, अकेला हूं मैं, अकेला ही रहूंगा। यह निम्न तरीकों से हो सकता है। अब ये जो है वो बहुत सारे तरीकों से हो सकता है, कुछ को हम थोड़ा सा डिटेल में पढ़ लेंगे और कुछ को शॉर्ट में सिर्फ टॉपिक लिखकर छोड़ेंगे, क्योंकि उनका डिटेल इतना मैंने जैसे कहा एनसीईआरटी में इतना है नहीं, हम फिर भी थोड़ा सा डिटेल कर रहे हैं क्योंकि क्वेश्चन आ जाए तो आपके पास कुछ लिखने के लिए रहे, ठीक है। तो कुछ को हम डिस्कस करेंगे जो मुझे लगता है इंपॉर्टेंट है और कुछ को टॉपिक वाइज ही छोड़ देंगे। चलिए डायरेक्ट लिख देंगे जिनको। सबसे पहले है रोगी या संक्रमित व्यक्ति से संपर्क। ये सबसे बड़ा, और ये तो आपको पता भी है, सबको ही पता है कि डायरेक्ट जो रोगी है वो किसी के कांटेक्ट में आ जाए। अब वो कांटेक्ट में कैसे आएगा, या तो वो अपना थूक आप पे ट्रांसफर करेगा जैसे कि हमने कोरोना में बड़ा सुना, या उसके हाथ में अगर वो जर्म्स है या वायरस है या बैक्टीरिया है तो आपका टच करा हुआ या उसका टच करा हुआ खाना आप तक पहुंच जाए तो हो जाएगा, ठीक है। और, और जो है आ, क्या कैसे कर सकता है भाई, आप उसकी झूठी सिगरेट पी रहे हैं तो आप कर सकते हैं, झूठा उसका पानी पी रहे हैं, झूठा उसका खाना खा रहे हैं तब ट्रांसफर कर सकता है। आप उसके साथ सेक्सुअल कांटेक्ट कर रहे हैं, सेक्सुअल रिलेशनशिप बना रहे हैं, फिजिकल रिलेशनशिप बना रहे हैं, तब भी कुछ ऐसी डिजीज होती है जो सेक्सुअल डिजीज होती है वो तो इसी तरह फैलेंगी, ठीक है। तो वो सारी डिजीज और वो सारे तरीके जो हैं वो इसमें आ जाएंगे। क्या है अब इस प्रकार सामाजिक संपर्क से, सामाजिक संपर्क का मतलब वही सोशल कांटेक्ट है ना, हम तो सामाजिक प्राणी है, ये मैंने पहले बताया है कि humans are the social animal, ठीक है। संपर्क से फैलने वाले रोगों को छुआछूत की बीमारी या कंटेंजियस, ये आपको वर्ड याद रखना है, कंटेजियस डिजीज कहते हैं, ठीक है। कवक जन्य, अब कौन कौन से हैं ये जो छुआछूत से फैलती है? बात समझ में आ गई, इतने सारे मेथड्स मैंने आपको बता दिए। बर्तनों से फैलता है, अगर आपकी चिकन पॉक्स वगैरह किसी को हो जाता है तो फिर आपको ध्यान है उसको है ना सेपरेटली रखा जाता है, उसके बर्तन वर्तन टीबी वाले पेशेंट्स को भी अलग रखा जाता है, उसके बर्तन वर्तन सब, क्योंकि ये कॉन्टैक्ट से फैलते हैं, संक्रमण है ये, ठीक है, कम्युनिकेबल डिजीज है। पहले कवक, कवक भी क्या करते हैं, एक से दूसरे में फैलाते हैं, जिनको हम फंगल इन्फेक्शन कहते हैं। जैसे आपको कोई डिजीज है स्किन की, कवक ने आपको अपने जकड़ में ले लिया है, आपको दांत खाद खुजली हो गई है और आप इच गार्ड से भी उससे निजात नहीं पा, पा पा रहे हैं, और फिर आपने क्या किया, आपको यहाँ पे हो रहा है, आपने अपने दोस्त को भी फंगस जो है ट्रांसफर कर दिया, आपने टच किया, उसको भी क्या हो गया, फंगस वहां पे भी चला गया। जाएगा इसकी हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं है, लेकिन जा सकता है, है ना, हम इसलिए सकता है सकता है बोल रहे हैं। तो भाई उसको भी क्या हो गई, ये डिजीज हो गई। दूसरा जैसे दांत खाद खुजली, दांत खाद खुजली की रक्षा करता है लाइफ बॉय, ऐसा कुछ है क्या? नहीं। <laughs> ठीक है, ऐड याद आ गया मुझे। ठीक है, दांत खाद खुजली मिठाए इचगार्ड लगाए। कुछ विषाणुजन्य रोग जैसे आई फ्लू, सबको सबको पता ही है, बारिश के दिनों में बहुत ज़्यादा फैलता है, आई फ्लू होता है, और ये कहते हैं कि ये आंखों में देखने से फैलता है, है ना। आंखों से देखने से मतलब वो एयर में उसके बैक्टीरिया जाते हैं। आंखों से देखने का मतलब ये नहीं कि आपने उसकी आंखों में देखा और आपको आई फ्लू हो गया, वो तो ऐसे हम कह देते हैं। इनडायरेक्ट वे में हम ये कह रहे हैं कि भाई वो फैलता है, अगर आपने उसने अपनी आंखों को मसला है, आपको टच कर दिया है, आपने फिर वही हाथ अपनी आंखों में लगा दिया है, तो फिर वैसे फैलता है। ठीक है, आई फ्लू। चिकन पॉक्स जिसको हम जनरली छोटी माता कहते हैं, है ना, फुन मतलब बॉडी पे फुंसिया हो जाती है, रिचुअल्स हम उसको जोड़ रखे हैं हमने कि छोटी माता हो गई फिर उसको अलग रखा जाता है, फुंसिया वगैरह जाती है बॉडी पे, तो वो है। खसरा जिसको मीजल्स मम्स हमने कल बात की थी, वो आदि सभी क्या हैं, छुआछूत की बीमारियां हैं, यानी कि फैलती है किससे, टच करने से। बात करते हैं, अब जो बात कर रहे हैं हम शॉर्ट में करेंगे क्योंकि इनको ज्यादा कुछ एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। आप चाहें तो एक एक दो दो लाइन जो मैं अभी बोल रही हूँ वो कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि लॉन्ग टाइप के आंसर्स में इसके आने के चांसेस कम है, तो जबरदस्ती का डिटेल, अ, लिखने का कोई मतलब नहीं है, आप बस समझ सकते हैं इसको जनरली ड्रॉपलेट से। ड्रॉपलेट का मतलब वही थूक से, है ना, कोरोना में सबको पता चल गया होगा ड्रॉपलेट क्या होता है, कि आपका थूक जो है, आपका सलाइवा है, ये अगर आप कहीं और जा रहा है, जिसकी वजह से ही हम मास्क पहन के घूम रहे थे, तो ड्रॉपलेट संक्रमण।
प्रसव के समय संक्रमित मां से शिशु को, ऐसा आपने एड्स वगैरह में पढ़ा है, है ना, एचआईवी वाले में, कि अगर जो लेडी प्रेग्नेंट है अगर उसको एड्स या ऐसी हेपेटाइटिक टाइप की बीमारियां हैं जो वंशागत होती है, तो फिर क्या होगा, उसके बच्चे में भी वो क्या आ सकती है, बीमारी आ सकती है, उसको भी क्या हो सकता है, एड्स हो सकता है। सेक्सुअल डिजीज जितनी भी आती है वो भी ऐसे ही होती है, अगर मदर को है तो उसमें बच्चे को होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो ये उस बात को कह रहा है प्रसव के समय, यानी कि यहाँ पे ये प्रसव के समय कह रहा है मतलब डिलीवरी के समय। डिलीवरी के समय मतलब क्योंकि डिलीवरी के समय क्या होता है, वैसे भी माँ और बच्चे का ब्लड एक दूसरे के डायरेक्टली कांटेक्ट में तो नहीं आता, लेकिन ट्रांसफर होता है। लेकिन जब डिलीवरी होती है तो वही कटिंग वटिंग होती है जिसकी वजह से माँ और बच्चे का ब्लड जो है वो मिक्स हो जाता है। तो उस टाइम भी क्या हो सकता है, डिजीज फैलने का खतरा रहता है। घाव या कटी त्वचा का मिट्टी से सीधा संपर्क, जिसको हम टिटनेस कहते हैं, भाई जरा सा कहीं हम लग जाते हैं, मिट्टी से रगड़ा जाते हैं, तो हालांकि ज़्यादातर लोग इस पर ध्यान नहीं देते क्योंकि बच्चे तो दिन में दस बार रगड़ाते हैं, लेकिन कुछ एक्स्ट्रा सेंसिटिव लोग, अरे इसके छील गया, चलो इसको टिटनेस का इंजेक्शन लगवा के आते हैं। तो जनरली हमें बचपन में ही लगा दिया जाता है, इसलिए छः महीने ही चलता है वो, तो फिर आपको हर छः महीने में लगाना होता है, लेकिन आप में से शायद कोई भी हर छः महीने में नहीं लगाता है, क्योंकि हम, मैंने भी नहीं लगाया, क्योंकि हमारी एंटीबॉडीज डेवलप हुई बचपन से, हम तो मिट्टियों में रगड़ाते आ रहे हैं ना, हमारा तो कोई वो है ही नहीं। वो बैक, वो भी परेशान हो गया टिटनेस वाला कि ये तो रोज ही गिरता है, क्या इसको बीमारी फैलाना, ठीक है। तो कटे या घाव कहीं लोहे से लग जाती है तब भी आप कहते हैं कि टिटनेस का इंजेक्शन लगवा दो, इस तरह से। रेबीज ग्रस्त जंतुओं के काटने से, ठीक है, रेबीज क्या होता है, वो जो कुत्ते के काटने से फैलता है, है ना, जिसमें वो झाग वाग निकलते हैं, अकड़न आ जाती है बॉडी के अंदर। तो जनरली हम बोलते हैं कि रेबीज जो है वो हमारे आसपास कुत्तों में होता है, लेकिन चूहे भी फैलाते हैं। अब चूहा तो आपको काटने जनरली आता नहीं है, काट कौन सकता है, कुत्ता काट सकता है, तो उसके काटने से। लैंगिक संपर्क से, ये मैं बोल चुकी हूँ कि सेक्सुअल आप कोई फिजिकल रिलेशनशिप बना रहे हैं ऐसे पर्सन से जिसको एड्स है या कोई ऐसी डिजीज है, सिफेलिस है, गोनोरिया है, तो फिर आप क्या कर सकते हैं, इसको एग्जाम्पल आ ही गए हैं, एड्स, सिफेलिस, गोनोरिया। चलिए अब बात कर लेते हैं अप्रत्यक्ष संक्रमण की, यानी कि ये डायरेक्टली नहीं फैल रहा। इसको क्या चाहिए, ये बड़ा आलसी टाइप का कि भाई मेरे से तो ना होगा, अगर तेरे को फैलना है तो तू अपना कोई जुगाड़ ढूंढ ले, मैं तो कहीं जाने वाला नहीं हूँ, कुछ फैलाने वाला नहीं हूँ, मैं तो तेरे को अपने पास ही रखूंगा। <laughs> ऐसे जब मानव और उस बैक्टीरिया में लड़ाई हो जाती है तो दोनों आपस में बात करते होंगे। तो वही वो बैक्टीरिया कहता है चल तेरी कोई गरज नहीं है, मैं किसी और माध्यम से और मीडियम से अपने आप को फैला लूंगा, तू ही नहीं है दुनिया में, और भी है। तो भाई क्या और भी है इनडायरेक्ट वे में? अप्रत्यक्ष संक्रमण, कुछ रोगजनक रोगी व्यक्ति या स्रोत से किसी माध्यम द्वारा स्वस्थ व्यक्ति तक पहुंचते हैं, जैसे वायुजन्य संक्रमण, ठीक है। कुछ रोगाणु वायु हवा के माध्यम से व धूल के कणों के माध्यम से स्वस्थ, स्वस्थ व्यक्ति तक पहुंचते हैं। अभी आप बोलेंगे कि ये तो आपने डायरेक्ट वाले में भी कहा कि आपका जो, अ, बोलते हैं आप तो थूक जाता है तो वो भी एयर में जा रहा है। देखो फर्क क्या है कि मैं यहाँ खड़ी हूँ, आप यहाँ खड़े हैं और मैंने आप पे थूक उड़ाया और आपको डिजीज हो गई, तो ये डायरेक्ट है। लेकिन मैं ऐसे बोल रही हूँ, फाड़ फाड़ के गला चिल्ला रही हूँ, कोई आसपास नहीं है, जैसे अभी स्टूडियो में कोई नहीं है, बंद पड़ा है, एसी चल रहा है, और अब मैं जो है यहाँ पे चिल्ला रही हूँ, अपने ड्रॉपलेट फैला रही हूँ, और अभी तो किसी को डायरेक्टली मैंने कांटेक्ट किया ही नहीं, लेकिन मेरे जाने के बाद यहाँ पे जो आया उसको अगर ये डिजीज हो गई तो मैंने क्या माध्यम सेलेक्ट किया? हवा। अभी माध्यम है, मैंने डायरेक्टली उससे कोई कांटेक्ट नहीं किया है ना। वो शातिर लोग होते हैं ना, दूसरे के कंधे पर बंदूक चला रख कर बंदूक चलाना, वो वाला केस हो गया। ठीक है, समझ में आ गया कि ये डायरेक्ट क्यों नहीं है। चलिए नेक्स्ट है जलजन्य। भाई ये सिंपल माध्यम आप अपने आसपास कोई भी सेलेक्ट कर लो। जलजन्य को व्यापक रूप से जल के माध्यम से सभी खाद्य पदार्थों जैसे कटे फल, संदूषित फलों के रस, खुले में रखी चाट, ये तो मैंने स्पेशली डाला है, आदि के माध्यम से फैलने वाले रोगों के लिए प्रयोग किया जाता है। टाइफाइड, हैजा, पेचिस, पोलियो, पीलिया। अब ये पोलियो और पीलिया अलग-अलग हैं, ये मुझे लगता है आपको पता होगा कि आप इतने बड़े हो गए हैं तो पोलियो और पीलियो में फर्क, पीलिया में फर्क होता है, ये समझ गए होंगे आप। ठीक है, हेपेटाइटिस ए कहते हैं पीलिया को, जो बॉडी पीले, पीली हो जाती है जिससे, है ना, बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन बन जाते हैं बॉडी के अंदर। हमारे जो बाइल जूसेस है ना, उसमें दो वर्णक होते हैं, बिलीरुबिन, बिलीवर्डिन, वो बढ़ जाते हैं तो पीलिया हो जाता है। और पोलियो क्या है, जिसमें हाथ पैर जो है वो, अम, डिसेबल टाइप के हो जाते हैं। खाद्य विषाक्तता, फूड पॉइजनिंग, जल आदि। जल कैसा? दूषित वाला जल। ठीक है, तो ये जो है वो क्या रहेंगे आपके जल जनित रोग हो जाएंगे, यानी कि वाटर बॉर्न इन्फेक्शंस। अभी पोलियो समझा दिया, इसमें कुछ ऐसा तो नहीं है जिसमें से आपको हमारी जो बुक है, हमारी प्यारी बुक में टाइफाइड पढ़ना है आपको, ठीक है, डिटेल में थोड़ा सा। और इनके बीच बीच में मैंने सबके बताए भी थे जब ये पहले आए थे तो इनका बहुत वायरस इनके रोगजनक बता के मैंने इनका स्वागत किया था। और आजकल बारिश का टाइम है तो ऐसी वाले डिजीज़ जो है फैलने का बहुत खतरा है और स्पेशली जो चाट खाने के शौकीन है वो खुले में समोसे, कचौरी, पकौड़ी, है ना, आधों को तो भूख लग गई होगी वहाँ, क्योंकि हमारे अजमेर में तो बाहर बारिश हो रही है तो लग गई होगी। पर मैं बता दूं, मुझे ऐसा कोई चाट का शौक नहीं है और मैं सब कुछ घर पे बना के खाती हूँ। मुझे कुकिंग का बड़ा शौक है, है ना, तो मैं को बाहर खाने का कम शौक है थोड़ा, और मैं घर में ही खाती हूँ बनाकर। और सबसे यूनिक बात जिसके लिए लोग मुझे पागल कहते हैं कि मैं पानी पताशे नहीं खाती, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। हाँ थू, ठीक है, चलिए, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है पानी पताशे, तो मैं वो नहीं खाती हूँ क्योंकि मुझे उसकी स्मेल अच्छी नहीं लगती। चलिए आ जाइए अब नेक्स्ट है वस्तुजन्य, जिसको फोमाइट बोन भी कहते हैं। फोमाइट, कहीं आप हिंदी में फोमाइट लिखा हुआ भी पढ़ेंगे, उसका मतलब वही होता है कि वस्तु से फैलने वाले, कि वही मैंने किसी नाक में ऐसे ऐसे उंगली डाली है ना, सेड़ा निकाला और फिर वस्तु को टच कर लिया और आपको दे दिया, लो खाओ ये चाट, है ना, और <laughs> आपने चाट खा ली, तो फिर क्या हो सकता है, आपको ये बीमारी हो सकती है जो मुझे थी या मुझे नहीं होगी, मेरे ऊपर इतना इफेक्ट नहीं कर रही क्योंकि मुझे इम्यूनिटी ज़्यादा है, आपको ज़्यादा इम्यूनिटी कर रही है, ठीक है, आपकी वीक है तो आपको हो सकती है। और अब ये कुछ बच्चे सोचेंगे मैम ऐसा ज़बरदस्ती का ज्ञान बांट रही है, मैं बाहर नहीं खाती हूँ। सच में मैं बाहर नहीं खाती। और देखो इसका इफेक्ट भी है, पता नहीं कब, आज से 10 या 12 साल पहले कभी मुझे फीवर आया होगा, आज तक मुझे फीवर नहीं आया। देखो नॉर्मल सर्दी भी मुझे साल में एक ही बार होती है जब जस्ट मौसम चेंज होता है, जैसे अभी हुई थी थोड़े दिन पहले, बस वही है, मेरा पूरा साल निकल जाएगा, अब कुछ नहीं होगा मुझे, वो वही एंटीबॉडी डेवलप हो जाती है। और थोड़ा सा मैं योगा भी करती हूँ, जो होगा योगा से होगा, तो ये खास बात है। और मेरी चेहरा तो आप देख ही रहे होंगे बच्चों जैसा, है ना, तो यही राज है सबका, बिना गुले हाथ, बिना धुले हाथ, है ना, ठीक है। क्या करना है वही, आजकल तो वही ऐड आ रहे हैं लाइफ बॉय सबके कि हाथ धो के खाना है, तो मुझे इसको समझाने की जरूरत नहीं है। ऑर्थोपोडा वाहक, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, यानी कि ज्यादातर जो हमारे आसपास बीमारियां हैं वो कौन फैलाते हैं, वो कीड़े मकोड़े या इंसेक्ट मक्खियां फैलाते हैं। और ये आपको पता है कि जितने भी दुनिया में इंसेक्ट्स हैं वो सब ऑर्थोपोडा के प्राणी हैं। और सबसे बड़ा संघ मतलब एनिमल किंगडम में, अगर आपने इलेवेंथ को पढ़ा हो, मुझसे तो नहीं पढ़ा है वरना मैंने तो बताया है कि ऑर्थोपोडा संघ जो है वो पूरे एनिमल किंगडम का सबसे बड़ा संघ है, और उसमें भी इंसेक्टा क्लास जो है वो सबसे बड़ी क्लास है, क्योंकि सबसे ज़्यादा मैक्सिमम टाइप की स्पीशीज जो है वो कीड़ों की मिलती है। और शायद आपने ये अपने आसपास नोटिस भी किया होगा। तो भाई बीमारियों का घर है ये एक तरह से। मनुष्य का खून चूसने और बच्चों का खून चूसने वाली मैम, ऐसा भी यहाँ पे आ सकता है लिखा हुआ। मनुष्यों का खून चूसने वाले कुछ कीट रोगजनकों के वाहकों का काम करते हैं, ठीक है।
या तो आपको वही मच्छर की बात कर रहा है ये इनडायरेक्ट वे में। अब मैंने आपको जुए भी बताया था जिनको लाइस कहते हैं, खटमल वो भी बताया था, वो भी यही काम करते हैं। ठीक है, चलो अब हम बात करने वाले हैं उन्हीं सबसे बड़े संघ की बात जो आपको याद रखनी है कि कौन सा कीड़ा, कौन सी मक्खी, कौन सा मच्छर आपको कौन सी डिजीज फैला रहा है। सबसे पहला जो सर्वोपरि है, जिसके बिना ये शुरू नहीं हो सकते, वो है बिचारी मादा एनाफिलिस मच्छर। और यहाँ पे आप मादा जरूर लिखेंगे, उसकी बेइज्जती ना करें, नर को बिल्कुल भी क्रेडिट नहीं देंगे। ठीक है, मादा एनाफिलिस मच्छर, इसको पढ़ना भी है हमें, इस डिजीज को, मलेरिया को आपके सिलेबस में है। और मलेरिया, टाइफाइड ये पढ़ने हैं हमें, सर्दी जुकाम, तो मलेरिया फैलाती है। उसके बाद बात करते हैं क्यूलेक्स मच्छर की, और ये जो है ये फाइलेरिस फैलाती है। फाइलेरिस मैंने आपको बताया था, हाथी पांव रोग जिसको कहते हैं, है ना। ये फै-, फैलाता है, मतलब मैं फैलाने की बात कर रही हूँ, इससे होता है ये बात नहीं कर रही। जैसे मलेरिया है वो मच्छर फैलाता है, लेकिन होता प्लाज्मोडियम की वजह से। मच-, इस मच्छर के अंदर प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजोआ रहता है जो मलेरिया का रोगजनक है। ये रोगजनक नहीं है, ये सब क्या पढ़ रहे हैं हम, वाहक पढ़ रहे हैं, क्योंकि हम, अ, रोगों का संचरण कैसे होता है वही तो पढ़ रहे हैं। ठीक है, इस बात को ध्यान रखना, ये सब फैला रहे हैं, खुद डिजीज कर नहीं रहे। ठीक है, डिजीज तो इनके अंदर जो कोई रह रहा है वो कर रहा है। जैसे मच्छर के अंदर प्लाज्मोडियम है, क्यूलेक्स ये फाइलेरिस फैला रहा है। मैंने आपको बताया था हाथी पाव रोग जिसको हम एलिफेंटेसिस भी कहते हैं, उसमें पैर जो है वो हाथी जैसा हो जाता है, अभी आएगा आपके आगे। और ये जो है ये क्या कहलाता है, इसका जो रोगजनक है वो वुचरेरिया ब्रेंकोप्टाई है। ठीक है, वुचरेरिया ब्रेंकोप्टाई, ये हाथी पांव रोग। वही मैंने कहा कि अगर आप मुझसे इलेवेंथ पढ़े होते तो मैंने जब जब कोई क्लास आई है और उससे कुछ स्पेशल चीज़ जुड़ी हुई है तो बताई है। इलेवेंथ वालों को मैंने ये ज़रूर बताया और कहा है कि ट्वेल्थ में ये काम आएगा। ठीक है, चलो आ जाओ एडिज मच्छर। एडिज मच्छर जो है वो डेंगी, मैंने आपसे कहा था डेंगू को डेंगी कहने लग गए हैं आजकल। फाइलेरिस इसको भी फैलाता है साथ में, और चिकनगुनिया इसको भी फैलाता है। कौन? एडिस मच्छर। ठीक है, सैंड फ्लाई यानी कि काला जार जिसको कहते हैं, वो भी क्या फैलाती है, सैंड फ्लाई कहलाती है। ये बड़ी स्पेशल है। अब आपको ये लग रहा होगा कि इसको शीशी लिखा है और spelling set C T C C C क्यों लिखी है, तो भैया ये स्पेलिंग ही इसकी ऐसी है, इसको बोलते सीसी फ्लाई है। कई जगह तो आपको सीसी ही लिखा हुआ मिल जाएगा, सीसी बॉटल को कहते हैं ना सीसी, ऐसा लिखता है। कुछ शीशी भी लिखते हैं और कुछ हमारे जैसे जब हम शुरू में आए थे हमें नहीं पता था कि इसको शीशी बोलते हैं, तो हम तो इसको टेसी टेसी बोलते थे, टेसी टेसी फ्लाई। बाद में हमें जागरूकता मिली, किसी ने हमें बताया कि ये टेसी टेसी नहीं है, इसका टी जो है वो साइलेंट है। स्लीपिंग सिकनेस जो मैंने आपको बताया था ट्रिप्नोसोमा से होती है, तो ट्रिप्नोसोमा रहता किसमें है, इस वाली फ्लाई में रहता है, मक्खी में।
ठीक है, ये सब हम कर चुके हैं थोड़ा थोड़ा। पिस्सू, जिसको रेड फ्लीज कहते हैं, ये प्लेग फैलाता है, ठीक है, वो बाकी जो है ये चूहों से भी फैलता है। घरेलू मक्खी, ये तो भाई बीमारियों का घर है, इनकी तो कोई अंत ही नहीं है। और ये टाइफाइड, पेचिस, खाद्य यानी जो फूड पॉइजनिंग है वो भी फैलाती है। मच्छरों में केवल मादा मच्छर ही मनुष्य का रक्त चूसती है, नर मच्छर पादप रसों पर निर्भर करते हैं। ये बड़ा हाईलाइटेड है, मैं अभी वहां बताने भी वाली थी लेकिन मुझे याद आ गया कि आगे आने वाला है, ठीक है। चलो, मच्छरों में सिर्फ जो मादा एनाफिलिस मच्छर है या कोई भी मच्छर है एडिस वगैरह में, उनमें सिर्फ मादा है ही क्या करती है, जो डिजीज फैलाने का काम करती है। अब अगर आपको पुराने चैप्टर याद आ रहे होंगे तो वहां पे भी हमने पढ़ा था कि हमेशा फीमेल ही कैरियर होती है, आदमियों को जो है बीमारी फैलाने का नाम जो काम करती है वो फीमेल कैरियर होती है ना, वाहक होती है। जो सारे रोग होते हैं जेंट्स में वो मदर से ही आते हैं, वो वहाँ पे भी पढ़ा था और मैंने आपसे कहा था कि भाई ये जोरदार होती है। तो यहाँ पे भी जो है मक्खियाँ, जो मच्छर है उनमें सिर्फ मादा मच्छर ही क्या करती है, डिजीज फैलाती है। नर, नर मच्छर डिजीज नहीं फैलाता। क्यों नहीं फैलाता? क्योंकि ये आपका खून चूसता ही नहीं। मतलब जो भी खून चूस रही है वो कौन है, वो मादा है। तो सारे लड़के जो हैं वो बच के रहे क्योंकि मच्छर मादा है और अगर उसको किस करनी है यानी कि उसको खून चूसना है तो वो किसका चूसेगी, जनरली मेल का, ठीक है। तो सारे <laughs> जो बच्चे हैं, लड़के हैं, वो बच के रहे, अ, क्योंकि मादा को इंटरेस्ट तो नर में ही होगा। और नर जो है वो काटते नहीं है, ठीक है। वो क्या करते हैं, फूलों का रस चूसते हैं, बेचारे सात्विक है बिल्कुल, है ना, सीधे साधे सच्चे इंसान। अब मादाएं भी हमेशा मच्छर, जो मादा मच्छर है वो हमेशा खून नहीं चूसती है। जब उनको जनन करना होता है, जब उनका लैंगिक चक्र स्टार्ट होता है, उनको सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करने के लिए हमारे खून चूसने की जरूरत होती है। जो बच्चे उनके अंदर है उनको भोजन देने के लिए हमारा खून चाहिए। जब उनको जनन नहीं करना होता तो वो भी फूलों का ही जूस पीते हैं, लेकिन जब उनके बच्चे अंदर अंडे हैं और उनको पोषण देना होता है, उनको बड़ा करना होता है, उनकी वृद्धि करनी होती है, तब उन्हें हमारी जरूरत रहती है, ठीक है। चलो, मानव वाहक, ये, ये तो सबसे बड़ा जंतु जो मैंने कहा दुनिया में सबसे, हमारी Bio वाली मैम तो हमेशा हमें कहा करती थी कि इस दुनिया में अगर कोई सबसे बुरा जानवर है तो वो ये दो पैरों वाला जानवर ही है। और इस बात में शायद सच्चाई भी है कि हम जो ये नहीं करते उससे बड़े-बड़े कांड हम कर लेते हैं। तो मानव वाहक जो है वो क्या है, हो सकता है, जैसा कि आपने कोरोना में देखा कि वही एक दूसरे को बहुत फैलाया हमने, जी भर के फैलाया।
रक्तादान द्वारा, यानी कि थ्रू ब्लड ट्रांसफ्यूजन, कि अगर आपको कोई डिजीज है और आप चले हैं दानी बनने, आओ ब्लड डोनेट करें, आपने कोई न्यूज़ में देख लिया रक्तदान करें, है ना, पेपर में देख लिया रक्तदान करें, आप में बड़ा मोटिवेशन आ गया, आज तो रक्तदान करके रहेंगे, तो भाई रक्तदान तो किया आपने, साथ में बीमारियां भी दान कर दी। इसीलिए आजकल जब भी जो है रक्तदान करवाया जाता है तो या तो आपसे चेकअप करवाया जाता है आपका, या फिर आपसे कंफर्मेशन मांगा जाता है कि आपको कोई डिजीज तो नहीं है कम्युनिकेबल, ठीक है, ऐसे ही नहीं कि जाके रक्तदान कर दो। बिना विसंक्रमित किया अर्थात संदूषित रक्त रोग संचरण का एक प्रमुख माध्यम है। विसंक्रमित किया मतलब क्या हो गया भाई, कि आपने जब भी किसी को ब्लड दिया जाता है तो पहले उसको टेस्ट किया जाता है कि आप तो झूठ भी बोल सकते हैं, आप पे भरोसा नहीं करते, मैंने कहा ना मानव सबसे बड़ा खराब जंतु है, तो आपका लेने के बाद भी ब्लड को क्या किया जाता है, टेस्ट किया जाता है कि आपको कोई डिजीज तो नहीं है, उसके बाद किसी और को दिया जाता है, ठीक है। चलो, तो यहाँ पे जो है हमें क्या पढ़नी है, मादा एनाफिलिस की जो है वो पढ़ना है बढ़िया सा। और इसी के लिए क्योंकि यहाँ पे देखो मच्छरों की भरमार है, तो मैं आपके लिए एक बढ़िया सा वीडियो लेकर आई हूँ मच्छर के लार्वा वाला, वो आप देखो आपको मज़ा आएगा और उससे सफाई जागरूकता भी थोड़ी जागेगी। तो आप वीडियो देखो, मज़े करो, मैं थोड़ी देर में अभी आती हूँ।
देखो बच्चों, ये पक्षियों को दाना डालते हैं ना, वो पात्र है, और इसमें अगर आप देखेंगे तो आपको लार्वा घूमते हुए दिख रहे होंगे। ये है मच्छरों के लार्वा और इसी में रहते हैं एनाफिलीज मच्छर के लार्वा, डेंगू के लार्वा यानी एडीज़ के लार्वा। और ये फ्रेश वाटर यानी कि शुद्ध जल में ही रहते हैं, मतलब मीठे पानी में रहते हैं, आपको समुद्र वगैरह में नहीं मिलेंगे। और ऐसे स्थिर पानी में रहते हैं, मतलब जहाँ का पानी ज़्यादा हिलता नहीं है, मतलब सड़क के किनारे कोई गड्ढा है या ऐसा पड़ा हुआ पानी है उसमें। और देख रहे हैं आप कितने सारे हैं ये, ये सब मच्छरों में बदलने वाले हैं और आपको बीमारियाँ फैलाने वाले हैं। तो आपको क्या करना है भाई, जो मैं करने वाली हूँ, आपको इनको क्या करना है, हटाना है, सफाई करनी है। ये देखो कितने सारे हैं, मतलब बहुत सारे, अगर आप देख पा रहे हो तो। ये देखो, एक तो आपको बिल्कुल अच्छे से दिख रहा होगा, मच्छर के लार्वा का स्ट्रक्चर भी देख पाएंगे आप, जो दिख रहे हैं आपको, ये सब मच्छर के लार्वा हैं। ये देखो, ये रहा, ये रहा, ये एक ऊपर आ रहा है।
देखो एक को मैंने बाहर निकाला है और आप देख पा रहे होंगे इसका काला सा जो है आपको दिख रहा है यहाँ पे, ये ये इसका हेड है और ये इसकी पूरी बॉडी है। ये मच्छर का लार्वा है।
तो देखा आपने कि कैसे होते हैं मच्छरों के लार्वा। अब उसमें कोई भी प्रकार के मच्छर हो सकते हैं, हो सकता है उसमें एनाफिलीज भी हो, क्यूलेक्स भी हो, एडिस भी हो, है ना, कोई भी प्रकार का मच्छर हो सकता है उसमें, और वो कितनी भी बीमारियां फैला देते हैं। तो आप बोलेंगे मैम मैम जल्दी से को हटा दो, हटा दिया मैंने, <laughs> ठीक है, चलो वो आपको दिखाने के लिए रखा था। तो अब जो है हमारा जो चैप्टर है वो शुरू हुआ है, अभी तो ख़त्म कब होगा ये हमें पता नहीं। और आई होप आपको आज की क्लास अच्छी लगी हो। तो मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में नई कहानियों के साथ।